लगातार अगोशित कट लग रहे हैं विजली की कटों का सिलसला सुबह आंग खुलते ही आरंभ हो जाता है और देर रात तक यूँ ही चारी रहता है सुबह के समें स्कूल जाने वाले परिवार इस से प्रभावित होते हैं दोपहर और शाम को लगने वाले कटों ने वियवसाईयों का वियवसाई चोपट कर दिया है अब लकड बजार एसोसियेशन ने विजली बोर्ड के खिलाप मोचा खोल दिया है और उन्हें जल्द पहले जब कट लगाया जाते थे तो इसकी सूचना पहले अकवार या टीवी चैनल के माधिम से दी जाते थी लेकिन अब जब भी विवाग का दिल करता है वह कट लगा देती हैं जिसकी वजह से जहां आम आदमी प्रभावित है वहीं वियवसाईयों का वियवसाई जो है बिना बताए जो है बिजली के कट लगाये जा रहे हैं जिससे आम वैपारियों को जो है भारी दिक्कत रिशानी का सामना करना पड़ रहा है वैसे ही बजार जो है मंदे की मार जहिल रहा है उपर से जो है इलेक्रिसिटी बोर्ड जो है बिना बताए बिजली के कट ल रोध करेगी और इसके जो है खिलाब जो है एक परदर्शन भी किया जाएगा जल्द ही जो है मेरी यही निवेदान है इलेक्टिसिटी बोर्ड से कि जल्द से जल्द अपनी वेवस्ता को सुधारे और लोगों को जो है परेशानी ना हो इसकी वो वेवस्ता धंग से करें यह जो सोलन शहर में आजकल पावर कट का सिलसिला जो शुरू हो गया है इससे आम आदमे को बहुत परिशानी हो रही है पहले तो ऐसा होता था कि जब भी बिजली जानी होती थी अखबार में या कहीं पे नोटिफिकेशन आजाये करती थी लेकिन अब ना कोई खबर है ना क किसी काम के बैठे हुए हैं सरकार को चाहिए कि इस विशे में कुछ ना कुछ कदम उठाए ताकि यह असुविदा दूर हो सके इससे एक तो आम जंदा परशान है और जब इन्टिमेशन नहीं है पहले जब कट लगते थे तो सरकार इंटिमेशन देती थी कि काल इतने वज़े से इतने वज़े तक बिजली नहीं आएगी लेकिन आप इतना बुरा हाल है सरकार का कोई इन्टिमेशन नहीं है और जिससे आम जंद परशान हो रहा है